गाइस पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा कि Linked List के थ्रू हम लोग स्टैक को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पर देखा कि जो स्टैक है वो Linked List की सहायता से बड़े आराम से इम्प्लीमेंट हो जाएगी। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे नंबर्स डाल देता हूँ। मैंने ये जो स्टैक है उसको Linked List के फॉर्म में यहाँ पर बना रखा है, तो मैं यहाँ पर कोई भी नंबर डाल सकता हूँ। जैसे मान लो मैं यहाँ पर सात डाल दूँ या फिर पंद्रह डाल दूँ या फिर अठारह डाल दूँ और यहाँ पर अट्ठाईस डाल दूँ, तो ये सारे के सारे नंबर्स जो हैं ये मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब ये जो स्टैक है, अगर मैं इसको आप लोगों को विजुअलाइज करवाऊँ तो ये कुछ इस तरह से होगी, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ यार, थोड़ा अच्छे शेप्स यूज़ करता हूँ ताकि आप लोगों को भी मज़ा आए यार इसको देखने में। तो मैं यहाँ पर स्टैक को कुछ इस तरह से बनाऊँगा और इरेजर लेके इसको ऐसे मिटा देता हूँ, खाली कर देता हूँ ढक्कन ऊपर से, इसका थोड़ा मिटा देता हूँ ढक्कन। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसमें नंबर्स डालूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसके अंदर नंबर्स डालूंगा इस तरह से, सात सबसे ऊपर रहेगा, अट्ठाईस सबसे नीचे रहेगा, ठीक है। तो अट्ठाईस यहाँ पर लिखूँगा मैं, और फिर उसके बाद यहाँ पर मैं अठारह लिखूँगा, और उसके बाद यहाँ पर मैं पंद्रह लिखूँगा, और पंद्रह लिखने के बाद यहाँ पर मैं सात लिख दूँगा। टॉप मोस्ट एलिमेंट वो रहेगा स्टैक में, और आप लोग इसके अंदर अगर और एलिमेंट्स डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले तो इसको बड़ा करूँगा, और उससे भी पहले अगर आप लोगों ने playlist एक्सेस नहीं करी है तो यार इस playlist को एक्सेस करो, क्योंकि ये playlist ही वो जगह है जहाँ पर सारे वीडियोस डल रहे हैं। आप लोग इसको एक्सेस नहीं करोगे तो कैसे आप लोग सारे के सारे वीडियोस देख पाओगे। सो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आएंगे वापस से वन नोट में और देखेंगे कि किस तरह से ऑपरेशंस जो हैं वो हम लोग करा सकते हैं Linked List के अंदर, ठीक है, स्टैक के लिए Linked List की सहायता से, ठीक है। सो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहला ऑपरेशन जो मेरा है वो मैं बात करना चाहूँगा isEmpty की, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ और isEmpty operation लिख देता हूँ मैं, isEmpty। अभी जो isEmpty operation है मेरा, इसका कोड कुछ इस तरह से दिखेगा, मैं बताता हूँ आपको। एक स्टैक एम्प्टी कब होगी, ठीक है, एक स्टैक एम्प्टी कब होगी। मैं सबसे पहले तो क्या करूँगा कि अपने फंक्शन को ये जो टॉप पॉइंटर है ये मैं पास करूँगा, ठीक है। तो ये टॉप पॉइंटर मैं पास करूँगा क्योंकि इसी की सहायता से मैं इस Linked List को एक्सेस कर पाऊँगा। पहले वीडियोस में मैंने आप लोगों को हेड के नाम से Linked List का जो पहले नोड का पॉइंटर है वो मैंने पहले हेड बोलकर बताया था। अब मैं यहाँ पर टॉप बोलकर बताऊंगा इस केस में। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो मेरा isEmpty है मैं इसको कुछ इस तरह से लिखूंगा। मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, isEmpty कुछ यहाँ पर रिटर्न नहीं करेगी। मैं लिखूंगा वॉइड isEmpty और वॉइड isEmpty, और ये क्या लेगी क्या नहीं लेगी उसको अभी छोड़ देते हैं। मैं एक स्यूडो कोड लिखता हूँ, सी का स्निपेट लिखता हूँ, in fact it's not even pseudo code, it's snippet. C का स्निपेट लिखता हूँ। देखो टॉप का पॉइंटर मेरे पास है, अगर मुझे ये चेक करना है कि ये खाली है या नहीं है तो मैं लिखूंगा if top is equal to equal to null, यानी कि अगर टॉप मेरा नल है तो क्या होगा, तब ये खाली होगी, ठीक है। तो मैं ऐसे करके लिख दूंगा रिटर्न वन एल्स रिटर्न ज़ीरो, ठीक है। तो मैं इस तरह से लिख दूंगा एल्स रिटर्न ज़ीरो, ठीक है। और मैं इसको ऐसे कर दूंगा, मैंने वन लाइन में लिख दिया थोड़ा स्पेस बचाने के लिए, बट हाँ ठीक है, हम लोग अभी चलेंगे विजुअल स्टूडियो कोड में और इसको कोड कर लेंगे, ठीक है। दूसरा जो मेरा ऑपरेशन है वो है, क्या होगा वो मेरा दूसरा ऑपरेशन, दूसरा ऑपरेशन मेरा होगा इज़ फुल, ठीक है। और इस फुल को थोड़ा ध्यान से देखना, देखो अगर आप लोग चाहो तो इसमें एक लिमिट लगा सकते हो, ठीक है, साइज़ की, उसके लिए आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। बट अगर हम नॉर्मली स्टैक को इंप्लीमेंट करना चाहते हैं Linked List की सहायता से, तो मैं इस तरह की कोई लिमिट नहीं लगाऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं इस तरह की लिमिट लगाऊं। मैं चाहता हूं कि अनलिमिटेड मेरी रहे स्टैक की जो लिमिट है, जितने भी एलिमेंट्स मैं उसमें डालूँ वो ये स्वीकार कर लें, ठीक है। तो इस फुल के लिए मैं क्या करूँगा, क्या कोड लिखूँगा, मैं कहूँगा यार देखो ऐसा है, आ, ये जो स्टैक है ये फुल तब होगा जब मैं एक नोड को बना रहा हूँ तो वो नहीं बन पाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा डायनामिकली मैं नोड को बनाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा struct node star n is equal to, और मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा स्ट्रक्ट नोड स्टार मेलॉक, और मैं मतलब एक नोड बना लूँगा, ठीक है, साइज ऑफ नोड स्टार, ठीक है, नोड स्टार। अभी मैं कोड करके भी दिखा दूंगा आप लोगों को। अब क्या होगा कि अगर ये एन जो है ये नल हो जाता है, तो इसका क्या मतलब है, अगर एन मेरा नल हो जाता है तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि डायनामिकली मेमोरी एलोकेट नहीं हो पाई, यही तो होगा ना इसका मतलब। मैंने आप लोगों को बताया था जब मेलॉक जो है नल रिटर्न करता है, इसका मतलब ये कि मेमोरी रिटर्न नहीं हो पाई। तो यहाँ पर मैं रिटर्न वन कर दूंगा और एल्स में क्या करूँगा, मैं कहूँगा एल्स रिटर्न कर दें आप क्या, एल्स आप रिटर्न कर दें ज़ीरो, ठीक है, एल्स आप रिटर्न ज़ीरो कर दें, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया है, ठीक है। अब आप कंफ्यूज मत होना इससे, आप C लैंग्वेज में इस तरह से वन लाइन में लिख सकते हो कर्ली ब्रेस लगाकर, but this is the good practice और हम इसी को फॉलो करेंगे। बट isEmpty और is full, I hope clear हो गया सबको, मुझे नहीं लगता प्रॉब्लम होगी isEmpty और इज़ फुल में। चलते हैं आगे बढ़ते हैं और मेन ऑपरेशंस की बात करते हैं जो कि push और pop हैं, ठीक है। push ऑपरेशन कैसे होगा, इस Linked List को देखो आप ध्यान से। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ number three which is push, push operation very important, ठीक है। इस Linked List में push करना है अगर मुझे, तो मैं क्या करूँगा, देखो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक नया नोड बनाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं एक नया नोड बनाऊंगा, तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा struct node star n is equal to, और मैं लिखूंगा struct node star malloc और मैं इसके बाद यहाँ पर थोड़ी स्पेस बचा रहा हूँ, बट मैं यहाँ पर तीन डॉट लगा रहा हूँ, जिसका मतलब है साइज़ ऑफ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है। साइज़ ऑफ क्या, स्ट्रक्ट नोड होगा यहाँ पर, साइज़ ऑफ स्ट्रक्ट नोड। और मैंने यहाँ पर ऐसे लिख दिया dot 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 size of struct node होगा, क्योंकि एक स्ट्रक्ट नोड है। मैं आपको कोड लिख कर दिखा दूंगा। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि कहीं ये स्टैक जो है वो फुल तो नहीं है। अगर ये स्टैक फुल हो चुकी है तो क्या होगा, तो मैं नहीं कर पाऊँगा यहाँ पर, तब मैं ये नोड जो है वो push नहीं कर पाऊँगा। तो यहाँ पर मैं तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर चेक कर लूँगा कि मेरी जो ये स्टैक है ये कहीं ऑलरेडी फुल तो नहीं हो चुकी है। तो मैं चेक कर सकता हूँ if n equals to equals to null, तब मैं कहूँगा कि भाई नहीं हो सकता, और मैं यहाँ पर स्टैक ओवरफ्लो जो है प्रिंट कर दूंगा। मैं कहूँगा भाई स्टैक ओवरफ्लो हो चुकी है, ठीक है, स्टैक ओवरफ्लो को मैं प्रिंट कर दूंगा। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिंट कर दो स्टैक ओवरफ्लो, और मैं यहाँ पर जो है स्निपेट लिख रहा हूँ सिर्फ, ठीक है, सिर्फ स्निपेट लिख रहा हूँ। अगर ऐसा होता है तो आप स्टैक ओवरफ्लो को प्रिंट कर दो, वरना आप क्या करोगे, वरना एल्स, वरना आप आगे बढ़ोगे और देखो आप क्या करोगे। आप जो ये एन है सबसे पहले तो इसके डेटा को सेट कर दोगे, क्योंकि हमारा जो स्ट्रक्चर था उसमें एक तो डेटा था और उसी के साथ साथ मान लो मुझे एक्स push करना है, मैं यहाँ पर एक्स लिख देता हूँ। अगर मुझे एक्स push करना है तो एन का data is equal to x हो जाएगा। उसी के साथ साथ एन का जो नेक्स्ट है वो क्या हो जाएगा, एन का नेक्स्ट हो जाएगा जो मेरा टॉप है वो, और उसी के साथ साथ top is equal to n हो जाएगा। मैंने क्या किया यहाँ पर, देखो मैंने एन का डेटा एक्स कर दिया। सबसे पहले वो जो नया नोड बना है, जो नया नोड मैं बनाऊंगा मैं उसको यहाँ पर रख देता हूँ इस तरह से, और मैं यहाँ पर इसके लिए कोई दूसरा कलर इस्तेमाल करता हूँ। कौन सा कलर इस्तेमाल करूँ, ब्लू कर लेता हूँ, ठीक है। एक नोड यहाँ पर मैंने एक बनाया है, ठीक है, और ये मैंने कहा है कि भाई ये एन है, मुझे डायनामिकली ये मिल गया है, ठीक है। मैं सबसे पहले तो ये देखूंगा कि एन में बना भी पाया मेमोरी में या नहीं। अगर नहीं बना पाया इसका मतलब ये है कि जो मेमोरी है वो फुल हो चुकी थी जब मैं बना रहा था, तो, तो मैं चेक करूँगा सबसे पहले कि जो एन है वो कहीं नल तो नहीं हो गया। अगर एन नल हो गया इसका मतलब स्टैक ओवरफ्लो, तो मैं प्रिंट एफ कर दूंगा स्टैक ओवरफ्लो। वरना मैं क्या करूँगा, वरना मैं कहूँगा भाई देखो ऐसा है, एन के डेटा को सबसे पहले सेट करो, यहाँ पर जो भी डेटा सेट करना है, मान लो वन करना है तो वन कर दो, जो भी है वो कर दो, ठीक है। उसके बाद ये मैंने कर दिया। इसके बाद एन के नेक्स्ट को टॉप बना दो। एन के नेक्स्ट को टॉप क्यों बनाना है, क्योंकि मुझे इस Linked List को ऐसे जोड़ना है, ऐसे इस तरह से, ठीक है। और फिर फाइनली मैं टॉप को क्या करूँगा, टॉप को यहाँ पॉइंट करा दूंगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ जहाँ पॉइंट करा था यहाँ से हटा के यहाँ पॉइंट करा दूंगा। तो क्या हुआ कि ये जो नोड था ये मैंने Linked List में इंसर्ट कर दिया एट इंडेक्स ज़ीरो। तो push का मतलब क्या है, इंसर्टिंग नोड एट इंडेक्स ज़ीरो। तो अगर मैं ये बोलूँ इंसर्टिंग नोड एट इंडेक्स ज़ीरो, तो आप लोगों को मेरी बात माननी पड़ेगी, ठीक है। तो चाहे आप इंडेक्स ज़ीरो पर नोड को इंसर्ट करें, मैं इसको ज़रा ढंग से लिख रहा हूँ, आप लोग सोचोगे मिटा क्यों रहा हूँ मैं इसको, बट यार मैं थोड़ा ढंग से लिखना चाहता हूँ, इसको प्रिंट एफ करके लिख देता हूँ ढंग से। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ प्रिंट एफ क्योंकि आप इसका अगर स्क्रीनशॉट वगैरह ले रहे हो स्टैक ओवरफ्लो, ठीक है, स्टैक ओवरफ्लो कि यार इतनी जगह नहीं है, आपने सारी मेमोरी भर दी। आजकल यार अगर आप सही सही प्रोग्राम लिख रहे हो, इंटीजर से स्टैक ओवरफ्लो कराना बहुत मुश्किल है, अनटिल अनलेस आप बहुत खतरनाक प्रोग्राम्स नहीं बना रहे हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि push जो है हमने देख लिया किस तरह से हमें push करना है। push करने के लिए हमने इंसर्ट किया सिंपली नोड जो था हमारा ये वाला, इसको Linked List में, ठीक है, समझ गए आप। अब मुझे pop करना है तो मुझे क्या करना होगा, मुझे इंडेक्स जीरो पे एलिमेंट को डिलीट करना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था Linked List में, बहुत डिटेल में किया यार मैंने डिस्कस, तो आप ये तो नहीं कह सकते यार नहीं आता या मुश्किल है, इस तरह की बातें तो मैं सुनने वाला नहीं हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, नंबर फोर लिखूँगा और यहाँ पर मैं लिख दूँगा pop ऑपरेशन। तो अगर आपको pop करना है तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पर मैं आ, सबसे पहले तो कहूँगा कि आप चेक कर लो कि ये जो हमारी स्टैक है ये कहीं एम्प्टी तो नहीं है। तो isEmpty करोगे पहले, सबसे पहले इफ़, और आप लिखोगे isEmpty, जो भी आपका isEmpty फंक्शन है अगर वो है तो आप क्या करोगे, प्रिंट एफ करोगे और कह दोगे स्टैक अंडरफ्लो, स्टैक अंडरफ्लो। और अगर आप लोगों का स्टैक अंडरफ्लो नहीं होता है तब आप आगे बढ़ोगे और आप कहोगे एल्स, वरना क्या करो, वरना मुझे इंडेक्स जीरो का जो नोड है उसकी वैल्यू को रिटर्न कर देना है, सिंपल सी बात, ठीक है, सिंपल से मुझे ये करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक पॉइंटर बनाऊंगा, मैं कहूँगा कि जो मेरा स्ट्रक्ट नोड स्टार एन है, जो मेरा एक पॉइंटर मैंने बनाया है, उसको बराबर कर दो क्या, उसको मैं टॉप के बराबर कर दूंगा। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि यार मैं pop करना चाहता हूँ एक एलिमेंट और मैं pop करने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा, एक पॉइंटर मैंने एन नाम का पहला जो एलिमेंट था वो टॉप के बराबर कर दिया मैंने उसको। तो मैंने एक यहाँ पर स्ट्रक्ट नोड स्टार एन बना लिया जिसको मैंने टॉप के बराबर कर दिया, ठीक है। एक नोड बनाया जिसको मैंने क्या किया, यहाँ पर स्टार्टिंग वाला जो मेरा एलिमेंट था उससे मैंने पॉइंट करा दिया। अब मैं कहूँगा कि जो टॉप है उसको बराबर कर दो टॉप नेक्स्ट, तो मैं कहूँगा top is equal to top next. और ये हमने यार बहुत अच्छे से डिस्कस किया है कि भाई मैंने टॉप को जो है एक कदम मूव कर दिया और उसके बाद फाइनली मैं क्या करूँगा, फ्री कर दूंगा। फ्री कर दूंगा क्या, मैं फ्री कर दूंगा एन को, लेकिन मैं एक इंट एक्स बना लेता हूँ जिसको मैं कर दूंगा एन का डेटा, ठीक है। क्योंकि यार मुझे ना pop मतलब जो करना है उसको मुझे रिटर्न भी तो करना पड़ेगा, तो int x is equal to n data मैंने बना दिया, एक्स के अंदर इसकी वैल्यू स्टोर कर ली पहले वाले एलिमेंट की। अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर, सबसे पहले तो फ्री कर दूंगा किसको, मैं फ्री कर दूंगा अपने नोड एन को, यानी कि जो मैंने डिलीट किया है नोड, मान लो मैंने ये वाला नोड डिलीट किया है तो मैं इसको फ्री कर दूंगा और फ्री करने के बाद मैं रिटर्न कर दूंगा क्या, रिटर्न कर दूंगा मैं एक्स को, ठीक है। तो मैंने रिटर्न कर दिया एक्स को और इसका कोड मैं लिखूंगा, फिर से बता देता हूँ एक बार, pop अगर समझ में नहीं आया तो। pop का मतलब सिंपल मैंने क्या किया है कि पहला जो नोड है मेरा ये वाला, ये नोड जो दिख रहा है आपको, मैंने पहले नोड का जो डेटा है उसको रिटर्न करना है और उसी के साथ साथ उस नोड को डिलीट करके टॉप को आगे बढ़ाना है। तो मैंने एक टेम्पररी पॉइंटर ले लिया एन, जिसको मैंने टॉप के बराबर किया। एक्चुअल वाला जो टॉप है मेरा उसको मैंने टॉप का नेक्स्ट के बराबर कर दिया, यानी कि जो दूसरा एलिमेंट है Linked List में उस, उसके तरफ पॉइंट कर दिया। फिर मैंने एक्स के अंदर जो मेरा नोड था पहला वाला उसका डेटा ले लिया। उसके बाद मैंने क्या किया, फ्री कर दिया पहला वाला नोड जो कि मुझे pop करना है, जो कि मुझे हटाना है वो स्टैक में से। तो मैंने फ्री एन कर दिया और वो जो एक्स मैंने स्टोर किया था वो किया इसलिए था ताकि मैं रिटर्न कर सकूँ उसे, तो रिटर्न एक्स मैंने कर दिया, ठीक है, रिटर्न एक्स कर दिया। तो ये चार ऑपरेशंस जो है हमने इम्प्लीमेंट कर लिए बड़े आराम से Linked List की सहायता से। तो हमारे लिए सुपर ईजी होगा अब जाना हमारे वी एस कोड में, और वी एस कोड में जाने के बाद हम बड़े आराम से इन सारे के सारे ऑपरेशंस को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो चलो चलते हैं वी एस कोड में चलते हैं और इन सारे ऑपरेशंस को जो है इम्प्लीमेंट करते हैं। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, आ, ये है मेरा वीडियो नंबर थर्टी, तो मैं थर्टी अंडरस्कोर यहाँ पर एक फ़ाइल बना लेता हूँ, थ्री ज़ीरो अंडरस्कोर Linked List और स्टैक डॉट सी नाम से बना लेता हूँ। इसमें बॉयलर प्लेट डाल लेता हूँ, ठीक है। बॉयलर प्लेट मैंने यहाँ पर डाल दी। अब मैं अगर अपनी वन नोट नोटबुक को ही यहाँ पर इस्तेमाल करूँ तो मैंने अभी स्टैक यूजिंग Linked List करके ये बनाई थी एक फाइल जिसके अंदर मैंने स्ट्रक्चर लिखा था पूरा कि भाई ये स्ट्रक्चर जो है मैं यूज़ करने वाला हूँ, ये वाला स्ट्रक्चर। तो मैं इसको अगर सिंपली इंप्लीमेंट करूँ तो मैं सीधे यहाँ से उठाऊँगा अपना स्ट्रक्चर, मैं यहाँ पर लिखूँगा स्ट्रक्ट, और मैंने गलती से मिनिमाइज का कोई शॉर्टकट दबा दिया, नोड, और इसके अंदर मैं लिखूँगा एक तो इन डेटा है मेरा और एक है स्ट्रक्ट नोड स्टार नेक्स्ट, और यहाँ पर ये स्ट्रक्चर है तो यहाँ पर एक सेमी कॉलन आएगा। तो एक Linked List को बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले Linked List एक बना ही लेता हूँ और अपनी स्टैक बना लेता हूँ, या फिर एक काम करता हूँ मैं सबसे पहले जो मेरे ऑपरेशंस हैं उनको मैं इंप्लीमेंट कर लेता हूँ। तो स्टार्टिंग में कहाँ से करूँगा, तो सबसे पहले मैं इज़ फुल और isEmpty को जो है इंप्लीमेंट कर लेता हूँ। तो अगर मैं आ जाऊँ अपनी नोटबुक में वापस से, तो मैं यहाँ पर जो stack operations using linked list है उसका isEmpty जो है वो यहाँ पर इम्प्लीमेंट करूँगा। तो जो टॉप होगा वो क्या होगा, टॉप मेरा एक पॉइंटर होगा। कौन सा पॉइंटर होगा टॉप मेरा, टॉप मेरा स्ट्रक्ट नोड टाइप का पॉइंटर होगा। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर अपने वी एस कोड में आता हूँ और यहाँ पर मैं बनाता हूँ स्ट्रक्ट नोड स्टार टॉप, जो कि मेरा एक पॉइंटर है, ठीक है। ये एक पॉइंटर है और इसको इनिशियली मैं नल कर दूंगा, और इसका मतलब क्या हुआ कि मेरी जो Linked List है वो खाली है, टॉप नल को पॉइंट कर रहा है। अब मैं क्या करूँगा, एक फंक्शन लिखूंगा, एक push फंक्शन लिखूंगा। push फंक्शन क्या करेगा, एक तो स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का एक डेटा टाइप लेगा, एक स्ट्रक्चर लेगा, और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, मैं इसको एक नंबर दूंगा, एक इंटीजर दूंगा। तो यहाँ पर अगर मैं push का फंक्शन लिखूँ तो मैं लिखूँगा void push, और ये क्या करेगा, टॉप लेगा और उसी के साथ साथ इंट एक्स लेगा। तो जो टॉप है मेरा वो स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का है, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिखूँगा टॉप इज इक्वल टू, और मैं रिटर्न भी कराऊंगा स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का, तो मैं वॉइड रिटर्न नहीं कराऊंगा, मैं स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का ही ये रिटर्न कराऊंगा, ठीक है। तो मैं लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड स्टार push, और ये मैंने इस तरह से किया। और अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर, आ, मैं इस फंक्शन के अंदर जो मैंने यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन लिखी है उसको इम्प्लीमेंट करूँगा। सबसे पहले push में मैंने क्या किया था, अगर आप लोग देखो यहाँ पर, तो push में हमने इंसर्ट किया था नोड इंडेक्स ज़ीरो पर, ठीक है। बट push यूज़ कर रहा है किसको, हम यहाँ पर देख रहे हैं कि कहीं फुल तो नहीं हो गया, इस फुल को। तो पहले isEmpty और इस फुल को जो है इंप्लीमेंट कर लेते हैं। तो isEmpty और इस फुल को इंप्लीमेंट करना बहुत आसान है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पर इस तरह से बना लेता हूँ। isEmpty मेरे स्टैक का टॉप लेगा और उसके बाद इसको देखकर ही बताएगा कि ये फुल हो गया है कि नहीं। और जो इस फुल है मेरा, isEmpty और इस फुल दोनों मैं बना रहा हूँ, ये भी यही चीज़ लेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखता हूँ मैंने क्या इंप्लीमेंटेशन लिखी थी। isEmpty की इम्प्लीमेंटेशन मैंने लिखी थी कि अगर यहाँ पर top equal to equal to null है, मैं यहाँ पर इंट लिखूंगा, मैंने वॉइड लिख दिया गलती से, मैं इंट लिखूंगा, इट शुड बी इंट, ठीक है। तो ये एक मिस्टेक है, तो आप इसको ठीक कर लेना यार, ठीक है, इंट। और उसके बाद if top equals to equals to null return one, otherwise return zero, ठीक है। बहुत सिंपल इंप्लीमेंटेशन है इसकी। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं लिखूंगा if top equals to equals to null, तो क्या करना है आपको, अगर ऐसा है तो रिटर्न कर देना है वन, वरना रिटर्न कर देना है। अब एल्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं ना थोड़े रीडेबिलिटी के लिए और उन लोगों के लिए जो कि थोड़ा सा जिनको रीडिंग में दिक्कत आ सकती है क्योंकि वो सी के बिगिनर्स हैं, उनके लिए मैंने एल्स लगा दिया, वरना एल्स की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रिटर्न वन रिटर्न ज़ीरो कर दूंगा। इस फुल क्या होगा, इस फुल में मुझे क्या करना पड़ेगा, स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का एक एलिमेंट बनाना पड़ेगा। तो मैं लिखूंगा struct node star p is equal to struct node star malloc और साइज ऑफ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है। और अगर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि अगर यहाँ पर p equal to equal to null है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये फुल है, तो रिटर्न वन, एल्स रिटर्न ज़ीरो, ठीक है। तो अगर मैं डायनामिकली मेमोरी एलोकेट नहीं कर पा रहा हूँ, इसका मतलब ये होगा कि ये फुल हो चुकी है, ठीक है। तो isEmpty और इस फुल हो गया। जब मैं push कर रहा हूँ तो मैं क्या देखूंगा, isEmpty देखूंगा या इस फुल देखूंगा, मैं इस फुल देखूंगा। तो मैं लिखूंगा if not of is full, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन में थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा हूँ, थोड़ा अच्छा कर रहा हूँ इसको। अगर इस फुल नहीं है, ये काम करते हैं, इस फुल मैं यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ। अगर इस फुल है तो प्रिंट एफ कर दो स्टैक ओवरफ्लो, ठीक है। और बैकस्लैश भी लगा देते हैं, थोड़ा अच्छा दिखता है।
वरना मैं क्या करूँगा, वरना मैं एक स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप का एक नोड बनाऊंगा, ठीक है। मैं एक नोड बनाऊंगा struct node star P is equal to struct node star. मैंने इसको पी ही बोला था ना, पी बोला था या मैंने कुछ और बोला था? मैं यहाँ पर एन बोल रहा हूँ, तो एक काम करते हैं एन ही बनाते हैं ताकि कंसिस्टेंसी रहे हमारी जो थ्योरी वाला कोड है और इसमें। और मेलॉक, और यहाँ पर क्या होगा, साइज ऑफ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है। एक नोड बना लिया मैंने। एक बार मैंने ये एन नाम का नोड बना लिया, मैं क्या करूँगा, इसका जो डेटा है इसको मैं एक्स के बराबर कर दूंगा, ठीक है। मैंने जिस तरह से यहाँ पर किया, मैंने इसके डेटा को एक्स के बराबर किया है। अगर आप लोग को नहीं दिख रहा है तो इसके डेटा को मैंने एक्स के बराबर किया है और इसके नेक्स्ट को टॉप किया है और टॉप को एन कर दिया है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसके नेक्स्ट को, जो इसका नेक्स्ट है, कंट्रोल डी कर देता हूँ, इसका नेक्स्ट है, एन का जो नेक्स्ट है उसको मैं टॉप के बराबर कर दूँगा, ठीक है। एन का नेक्स्ट जो है मेरा आ, वो टॉप के बराबर हो जाएगा और टॉप की वैल्यू जो हो जाएगी वो एन हो जाएगी। तो मैं कहूँगा top is equal to N return top, ठीक है, क्योंकि मैं स्ट्रक्ट नोड स्टार रिटर्न कर रहा हूँ। तो इससे क्या होगा, एलिमेंट मेरा push हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको प्रिंट कर सकता हूँ, Linked List को push करने के बाद देख सकता हूँ कि एलिमेंट्स मेरे आ गए हैं कि नहीं आ गए। तो एक काम करूँगा, मैं ना अपने Linked List वाले प्रोग्राम में जाऊँगा। देखो मैं यहाँ पर ना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता अभी, मैं चाहता हूँ कि जो ट्रैवर्सल का प्रोग्राम हमने लिखा था Linked List का, मैं उसको यूज़ करूँ यहाँ पर, और उसको यूज़ करके ये जो मैंने यहाँ पर थर्टी वाला प्रोग्राम बनाया, मैं इसको रीयूज़ करना चाहता हूँ। इनफैक्ट मैं इसको यूज़ करके अपने Linked List को प्रिंट करना चाहता हूँ। तो ये ले रहा है pointer struct node star type का, तो मैं Linked List ट्रैवर्सल यहाँ पर यूज़ करूँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा Linked List ट्रैवर्सल और टॉप, और मैं देखता हूँ कि क्या ये ढंग से चलता है कि नहीं। S T D L I B को यहाँ पर इंक्लूड कर लेते हैं, S T D L I B dot H, और इसको रन करते हैं। और इसको जैसे ही मैं रन करूँगा स्टैक ओवरफ्लो आ गया। ऐसा क्यों हुआ? P T R is not equals to null. मैंने लगता है कुछ गड़बड़ कर दी। Top equals to equals to, मैंने क्या गड़बड़ करी है यार, कुछ तो गड़बड़ करी है। If is full, मैंने यहाँ पर सिर्फ इज़ फुल लिख दिया, मैंने यहाँ पर लिखना चाहिए था इज़ फुल. क्या इज़ फुल लेता है टॉप, ठीक है, तो मैंने इज़ फुल टॉप लेना चाहिए था, इस तरह से देखना चाहिए था, क्योंकि ये पॉइंटर लेता है एक। तो अभी यहाँ पर देखो एक एलिमेंट 78 push किया है। अगर मैं इसके अंदर कुछ और एलिमेंट्स push करूँ, जैसे मान लो मैं यहाँ पर सेवन push करूँ और उसके बाद एट push करूँ, तो ये सेवेंटी एट, सेवन और एट ये सारे एलिमेंट्स भी आ जाएंगे। तो देखो सबसे पहले एट आ रहा है, फिर सेवन आ रहा है, फिर सेवेंटी एट आ रहा है, क्योंकि मैं जो एलिमेंट्स push कर रहा हूँ वो इधर कर रहा हूँ, Linked List के स्टार्टिंग में कर रहा हूँ, ठीक है। सो ये इस तरह से जो है आर ई स्टैक जैसे होती है हमारी, जो हमारा बॉटम मोस्ट एलिमेंट है वो सेवेंटी एट है और टॉप मोस्ट एलिमेंट हमारा कौन सा है, एट है। अब चलो pop को भी कोड कर लेते हैं जिस तरह से push को कोड किया है। तो pop को कोड करने के लिए क्या करना होगा हमको, सिंपली pop को कोड करने के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया ये मैंने यहाँ पर आप लोगों को pop का कोड यहाँ पर बताया है कि सबसे पहले तो यार ये चेक कर लोगे कहीं खाली तो नहीं है, क्योंकि खाली है अगर तो क्या ही pop करोगे। फिर उसके बाद ये जो कोड स्निपेट मैंने यहाँ पर आप लोगों को एक्सप्लेन किया है, इसको मैं फटाक से इंप्लीमेंट कर दूंगा, ठीक है। तो मैं एक एलिमेंट आप लोगों को pop करके दिखाऊंगा और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि int element is equal to pop of top, यानी कि Linked List में से हम Linked List जो है मेरा, यानी कि स्टैक जो है मेरी, उसका टॉप मोस्ट पॉइंटर मैं दे रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि यार इस Linked List में से या फिर स्टैक में से, क्योंकि स्टैक Linked List की सहायता से इंप्लीमेंट हुई है, इस स्टैक में से एक एलिमेंट pop करके दो और बताओ वो क्या है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ printf popped element is percentage d, और यहाँ पर मैं एलिमेंट लिख देता हूँ और एक सेमीकोलन लगा देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इस तरह से popped element is percentage d, और ये एलिमेंट यहाँ पर मैंने लिख ही दिया है। तो pop को इम्प्लीमेंट कर लेते हैं हम जल्दी से, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने यहाँ पर आप लोगों को push इंप्लीमेंट करके दिया, उसी तरह से मैं pop इंप्लीमेंट करूँगा, लेकिन pop एक इंटीजर टाइप रिटर्न करेगा कि वो उस एलिमेंट को रिटर्न करेगा जो कि क्या होगा, जो कि मेरा pop होगा, ठीक है, जो कि मैं निकालूंगा उस स्टैक में से, एक डब्बे में से मान लो भरे हुए हैं बहुत सारे बॉल्स, टॉप मोस्ट जब मैं निकालूंगा बाहर तो क्या आएगा मेरे हाथ में, टॉप मोस्ट वाला आएगा अगर मैं निकालूंगा उस डब्बे में से कोई भी बॉल तो। तो इंट pop क्या कर रहा है यहाँ पर देखो, अब एकदम मैं इसको टाप दूंगा, एकदम ऐसे कैसे ही टाप दूंगा, इज़ फुल नहीं isEmpty करूंगा, ओवरफ्लो को अंडरफ्लो करूंगा, क्योंकि यार मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सब चीज़ें रिपीट हो रही हैं, सारे कॉन्सेप्ट्स रिपीट हो रहे हैं, हमने Linked List में सब कुछ सही से सीखा हुआ है ये, तो we are in a form कि हम क्विकली इसको इंप्लीमेंट करें। Struct node star n is equal to top कर देता हूँ मैं यहाँ पर, इज इक्वल टू टॉप कर देता हूँ। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर क्या किया, top is equal to top next किया, top is equal to top next कर देता हूँ। क्यों किया मैंने भी एक्सप्लेन किया आप लोगों को। नेक्स्ट और top is equal to top next करने के बाद हमने क्या किया देखते हैं, हमने int x is equal to n data किया, int x is equal to n का डेटा, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने फ्री किया n को और रिटर्न कर दिया x को, ठीक है। तो फ्री करेंगे n को और रिटर्न करेंगे x को, और नीचे वाला कोड तो पुराने वाले उसमें से आ रहा है तो उसको हटा देता हूँ। तो हमने अभी जो डिस्कस किया उसको इंप्लीमेंट कर लिया। और यार देखो मैं आपको बता रहा हूँ साफ साफ, अगर ऐसा लगता है, अगर आप बोलो कि यार हमें समझ में नहीं आया, फास्ट हो गया और ये वो, तो यार ये फास्ट नहीं हुआ है, ठीक है, प्लीज़ फास्ट नहीं हुआ है, बिल्कुल भी मत बोलना ये फास्ट मैंने बताया। क्यों नहीं बोलोगे आप, क्योंकि यार ये हमने यहाँ पर बहुत सारा टाइम यहाँ पर लगा के Linked List को सीखा है, इस बात को आप लोग समझो। अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट देख रहे हो इस वीडियो को तो हाँ लग सकता है, तो मैं कहूँगा कि आपकी Linked List क्लियर नहीं है अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो, ठीक है। मुझे यहाँ पर आप लोगों के टाइम की वैल्यू जो है उसको मद्देनज़र रखते हुए चलना है। मैं यहाँ पर एक ही चीज़ को 10-10 बार बताऊंगा तो रिपीट होगा कोर्स, रिपीटेटिव स्टफ होगा, वो मैं बनाता नहीं हूँ, आपको पता ही है, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा रन करके देखता हूँ अभी। तो जहाँ तीन एलिमेंट्स डाले थे, मेरा जो आठ है वो pop हो जाएगा, तो जो एलिमेंट pop हुआ है वो एट आ जाना चाहिए। और यहाँ पर देखो कुछ गड़बड़ हो गई है, ये देखो क्या हो रहा है, ये कुछ गड़बड़ हो गई है, देखते हैं क्या गड़बड़ हुई है यार, आ जाओ।
कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हमने यहाँ पर करी है, तो वो क्या गड़बड़ है उसको ज़रा देख लेते हैं। तो ऑनेस्टली अगर आप लोगों को बताऊँ, मैं खुद वंडर कर रहा था क्या दिक्कत आ रही है यहाँ पर जब मैं इसको रन कर रहा हूँ इस तरह से। आप लोग खुद ही देखो क्या हो रहा है, और मैंने खुद ही फिगर आउट किया इसको कि क्यों हो रहा है। तो देखो क्या हो रहा है मैं बताता हूँ। आप जब यहाँ पर push कर रहे हो, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है, आपने टॉप को अपडेट किया, अपडेट किया, अपडेट किया, लेकिन जब आप pop में टॉप को भेज दे रहे हो तो उसके अंदर आप जो टॉप में चेंज करोगे, टॉप क्या है, एक पॉइंटर वेरिएबल है। अगर वो फंक्शन में जाके चेंज हो रहा है, उस पॉइंटर की वैल्यू चेंज हो रही है, तो उसका मेन फंक्शन से कोई मतलब नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि उसका मेन फंक्शन से मतलब रहे। आप समझ लो, अगर आपको पॉइंटर समझ में आता है तो ये चीज़ में दिक्कत नहीं आएगी। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग को ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आए जो मैं करने वाला हूँ अभी। देखो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि push की एलिमेंट्स तीन, यहाँ तक बिल्कुल सही है। जब मैं pop कर रहा हूँ, यानी कि मेरा जो pop फंक्शन होगा वो मुझे कुछ इस तरह से बनाना होगा कि जो टॉप के में जो चेंजेस हैं, अगर top is equal to four है, मान लो I am just assuming top is equal to four, top एक एड्रेस है, मान लो top is equal to four है, अगर मैं इस फोर को भेजता हूँ यहाँ पर pop फंक्शन के अंदर, अगर मैं टॉप को एट, टेन या नाइन कर देता हूँ तो क्या वो ये वाले टॉप को चेंज करेगा? नहीं करेगा। अगर मैं चाहता हूँ करे तो मैं क्या करूँगा, इसका एड्रेस भेज दूंगा, ठीक है, इसका एड्रेस भेज दूंगा, लेकिन यहाँ पर मुझे टॉप को एक पॉइंटर की तरह, यानी पॉइंटर ऑफ पॉइंटर की तरह ट्रीट करना पड़ेगा। तो जहाँ जहाँ टॉप मैंने लिखा है वहाँ मुझे स्टार टॉप लिखना पड़ेगा, वहाँ स्टार टॉप लिखना पड़ेगा, और स्टार टॉप लिखने के बाद मुझे यहाँ पर ब्रैकेट लगाना होगा इस तरह से, क्योंकि पहले ये डी रेफरेंस हो जाए उसके बाद इसका next, and this will definitely work, ये काम करेगा, ठीक है। तो मैं देखो इसको अभी रन करूँ तो यहाँ पर देखो पॉप्ड एलिमेंट इज यहाँ पर लिख कर आ रहा है परसेंटेज डी, बैकस्लैश एन भी लगा लेते हैं, थोड़ा अच्छे से दिखेगा। फिर से रन करता हूँ, देखो पॉप्ड एलिमेंट इज एट और सात और सेवेंटी एट है। पहले क्या था, आठ सात और सेवेंटी एट आ रहा था पहले, ठीक है। अब क्या आ रहा है, अगर मैं Linked List ट्रैवर्सल करूँ pop करने से पहले तो आप लोग देखो यहाँ पर क्या है, ये ये मैंने यहाँ पर Linked List ट्रैवर्सल किया pop करने से पहले, पहले आठ सात और सेवेंटी एट था, आठ pop हो गया, सात और सेवेंटी एट बचा। सो आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। अब मैं आप लोगों को एक और इंप्लीमेंटेशन बताता हूँ इसका। अगर आप इस इसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहते हो, एम परसेंट टॉप के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते हो, तो आप क्या करो, एक टॉप को एक ग्लोबल वेरिएबल बना दो, एक ग्लोबल वेरिएबल यहीं पर बना दो टॉप को। और अगर आप टॉप को एक ग्लोबल वेरिएबल बना दोगे तो आप कहीं भी चेंज करोगे तो टॉप का जो चेंज है वो ग्लोबल वेरिएबल को चेंज करेगा, ठीक है। तब आपको इस तरह से एम परसेंट टॉप नहीं लिखना पड़ेगा। और जैसे ही आप एम परसेंट टॉप लिखते हो आपको एक और स्टार यहाँ पर लगाना पड़ता है और इसको डी रेफरेंस कर करके यूज़ करना पड़ता है। तो ये चीज़ ट्रिकी बन सकती है आप लोगों के लिए, इसलिए आपको एक और इम्प्लीमेंटेशन जो है मैं अगर बताऊँ तो मैं यहाँ पर बता ही देता हूँ क्योंकि यार ये इंपॉर्टेंट है। Linked List stack टू डॉट सी, ठीक है, मैं टू डॉट सी लिख देता हूँ यहाँ पर। इसको पूरा कॉपी करूँगा, ये प्रोग्राम भी आपको दूंगा, ये वाला प्रोग्राम भी आपको दूंगा, सब कुछ आपको दूंगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो स्ट्रक्ट नोड स्टार ये मैंने बनाया है टॉप, इसको मैं क्या करूँगा एक ग्लोबल वेरिएबल बना दूंगा यहाँ पर, ठीक है। अब मुझे ऐसा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जब मैंने इसको ग्लोबल वेरिएबल बना दिया यहाँ पर तो मैं इसको एम्परसेंड को हटा भी सकता हूँ। इसको इस तरह से अगर मैं हटा दूँ, ये स्टार्स को हटाऊँगा, ये जहाँ जहाँ मैंने स्टार टॉप लिखा है उसको हटाऊँगा। ओके, सो यहाँ पर एक और प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारे पास local variable of same name है। तो जब आपके पास लोकल वेरिएबल होता है विद सेम नेम, जैसे कि टॉप यहाँ पर एक लोकल वेरिएबल मैंने बना दिया, टॉप ग्लोबल वेरिएबल भी है, मैं चाहता हूँ लोकल यूज़ करूँ तो मैं इसका नाम यहाँ पर बदल दूंगा, टीपी कर दूंगा इसका नाम, इसका नाम टीपी कर दूंगा सब जगह। और जब मैं फाइनली चेंज कर रहा हूँ तो मैं अपने टॉप को चेंज करूँगा, ठीक है, इसको टीपी कर दूंगा और अभी जो है मेरे हिसाब से ये काम कर जाना चाहिए, ठीक है। सो मैं इसको इस तरह से अगर कर दूँ, अभी सेव करूँ इसको, तो एक काम जो है कर जाना चाहिए। देखता हूँ अभी इसको रन करके, and it worked, yes it worked, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से किया था, मैं भी वापस से इसको इसका स्ट्रक्चर दे देता हूँ। आ, तो मैं अभी इसको इस तरह से लिखूँगा तो यहाँ पर Linked List ट्रैवर्सल हटा देता हूँ और यहाँ पर देखो कि पॉप्ड एलिमेंट इज़ 8, 7 और 78 यहाँ पर आ रहा है। तो कभी-कभी क्या होता है कि अगर आप लोकल वेरिएबल सेम नेम से यूज़ कर रहे हो और ग्लोबल वेरिएबल भी आपका, तो वहाँ पर आपको दिक्कत हो जाती है। But you got the point, क्योंकि आपको C Language आती है। अगर आप लोग को इन सब चीज़ों में भी प्रॉब्लम है यार, लोकल वेरिएबल, ग्लोबल वेरिएबल, इनके सेम नेम अगर हैं तो कौन सा यूज़ होगा, तो यार मैंने बना रखा एक वीडियो पंद्रह घंटे का, पंद्रह मिनट का नहीं पंद्रह घंटे का, ठीक है। और उसके अंदर मैंने यहाँ पर डाला हुआ है आ, सब कुछ बताया यार आपको नोट्स के साथ, उसको देख लेना आप लोग, ठीक है। बट ये इंप्लीमेंटेशन आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ये इंप्लीमेंटेशन बहुत आसान है और मुझे नहीं लगता आपको दिक्कत होनी चाहिए। ये Source कोड मैं दे दूंगा, आप लोग एक्सप्लोर करना, ठीक है। और आई होप कि सब कुछ क्लियर होगा। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ये जो बताया आपको pop वगैरह, यहाँ पर हमने ग्लोबल वेरिएबल बनाना पड़ेगा। और एक और यहाँ पर मैंने गलती करी थी कि मैंने isEmpty में वॉइड को रिटर्न किया, जबकि मुझे इंट को करना चाहिए return. So I hope you got the point यार, आप लोग को सारा Source कोड मैंने दे दिया है और सब कुछ मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है। और ये Linked List किस तरह से काम कर रही है, एक स्टैक को रिप्रेजेंट कर रही है, ये भी आप लोगों को मैंने बता दिया है। अब मैंने स्टैक टॉप, स्टैक बॉटम और पीक ऑपरेशन आपको नहीं बताया है। अब पीक ऑपरेशन तो यार आपको पता होना चाहिए, अगर पीक वन लिखूँ तो सेवन आए, पीक टू लिखूँ तो पंद्रह आए, पीक थ्री लिखूँ तो अठारह आए, तो ये काम तो you should be capable of doing यार, आपको आना चाहिए। सो, मैं ये आप पे छोड़ता हूँ और आप लोग बनाओ फंक्शन इस चीज़ के, और फिर कुछ और स्टैक के टॉपिक्स हैं उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को यार लाइक करना अगर आप लोग को लगता है कि Linked List के थ्रू मैं स्टैक आपको समझा पाया, अगर आपको लगता है मैं समझा पाया तो लाइक ज़रूर कर देना यार। और बहुत कम लोग लाइक कर रहे हैं इसलिए मैं मांग रहा हूँ उस तरह से आपको लाइक, ठीक है। सो प्लीज़ यार लाइक करना, और उसी के साथ साथ अगर आपने playlist एक्सेस नहीं करी है Data Structures की तो उसको एक्सेस कर लेना, यहाँ पर है सब कुछ, सारे वीडियोस डाले हुए हैं इसमें मैंने। सो, अगर Instagram पे आप लोग उसको शेयर करते हो तो मैंने लिंक डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में।
पिन कमेंट में भी दे देता हूँ मैं इंस्टाग्राम का लिंक, तो आप लोग वहाँ पर आ सकते हो। इसको अगर शेयर करते हो तो मुझे टैग करना मत भूलना एट CodeWithHarry Instagram पर। उससे क्या होगा कि आप लोग मुझे टैग करोगे तो मैं आपकी स्टोरी को वापस से लगा पाऊँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.